तो हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने aadhar card को download कैसे कर सकते हैं। और जब आप लोग अपने aadhar card के पीडीएफ को download करते हैं तो उसमें एक पासवर्ड लगा होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि आप लोग उस पासवर्ड को रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, aadhar card को download करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में टाइप करना है UIDAI। तो जब आप लोग यहाँ पे UIDAI search करेंगे तो इसके बाद आपके सामने यहाँ पे जो पहला लिंक आएगा आपको यहाँ इस पर क्लिक करना है। तो अब आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, मतलब आप इस वेबसाइट को किस लैंग्वेज में ओपन करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जब आप यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे तो इसके बाद यहाँ पे जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। तो हमको aadhar card download करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड आधार का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आधार वाले पोर्टल पे आ जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पे फिर से थोड़ा सा नीचे आना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना aadhar card नंबर लिखना है। और इसके बाद ये जो कैप्चा दिया हुआ है ये सेम टू सेम कैप्चा आपको यहाँ पे टाइप करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद आपके aadhar card के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे टाइप करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जब आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आधार वाले पोर्टल में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। और aadhar card download करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड आधार, आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद यहाँ पे जो आपका aadhar card है वो आपके सामने उसकी पूरी डिटेल आ जाएगी। तो aadhar card download करने के लिए आपको यहाँ पे डाउनलोड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपका aadhar card का पीडीएफ है वो सक्सेसफुली download हो जाएगा। और जब आप इस पीडीएफ को ओपन करेंगे तो इसमें एक पासवर्ड लगा होता है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग इस पीडीएफ को ओपन कैसे करेंगे। तो इस aadhar card के पीडीएफ को ओपन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने नाम का शुरू का जो चार वर्ड है वो यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिखना है। जैसे मान लीजिए आपका नाम है अमन कुमार, तो आपको अपने नाम का शुरू का चार वर्ड जो है जैसे AMAN अमन, शुरू के चार वर्ड हो गए, इसको यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिख देना है। अब जैसे मेरा नाम है गौरव, तो मैं गौरव का शुरू का चार वर्ड जैसे GAUR यहाँ पे कैपिटल वर्ड में लिख देता हूँ। तो यहाँ पे अपने नेम का शुरू का चार वर्ड कैपिटल में लिखने के बाद आपको अपने डेट ऑफ बर्थ का ईयर लिखना है। तो जैसे मेरे डेट ऑफ बर्थ का ईयर है 2004, तो यहाँ पे मैं 2004 लिख देता हूँ। तो इतना लिखने के बाद आपको ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपका aadhar card है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग अपने aadhar card को download कर सकते हैं।